उत्थान समिति द्वारा आयोजित हिंडन महोत्सव के इस शुभ अवसर पर उपस्थित उत्थान समिति के अध्यक्ष श्री Satendra Singh जी, भारतीय जनता पार्टी के हमारे वरिष्ठ नेता ब्रजपाल तेवतिया जी, मेरे बड़े भाई और भारतीय जनता पार्टी के पूर्व विधायक आदरणीय सिरोही जी, मेरे अनुज और बहुत ही जुझारू व्यक्तित्व के धनी हमारे क्षेत्रीय उपाध्यक्ष श्रीमान मयंक गोयल जी, मेरे संसदीय कार्यों में प्रतिनिधित्व करने वाले देवेंद्र हितकारी जी, मेरे छोटे भाई भानु जी, इतनी सुंदर प्रस्तुति करने वाली हमारी नम्रता जी और उनकी टीम, और मेरी बहन बहुत ही बढ़िया और सुंदर संचालन करने वाली उपस्थित देवियों सज्जनों, बहुत सारे सांस्कृतिक कार्यक्रम होते रहते हैं जिनमें जाना होता है, लेकिन ये अपने आप में एक अद्भुत है। इस सांस्कृतिक कार्यक्रम के माध्यम से पर्यावरण को जो बेहतर करने का कार्य हो रहा है, एक समाज को जागरूक करने का कार्य हो रहा है, ये वास्तव में इसकी जितना तारीफ की जाए उतना कम है। अभी बहुत सारे कार्यक्रम होने हैं, कलबेलिया डांस है, डांडिया है, भांगड़ा, गिद्धा। मैं बहुत ज़्यादा समय आपका नहीं लूँगा, बस केवल एक ही मैं बात कहना चाहता हूँ उत्थान समिति के सदस्यों को, सत्येंद्र जी को, कि आप जो ये कार्य कर रहे हैं ये वास्तव में बहुत ही अच्छा है और इसमें शासन, प्रशासन, भारत सरकार, मैं व्यक्तिगत रूप से पार्टी की ओर से जो भी सहायता आपको चाहिए हम करने के लिए तैयार हैं। चूँकि आज ये देश की आवश्यकता है कि हम अपने पर्यावरण को बचाएं। आपने पिछले दिनों पढ़ा होगा कि हमारा जो एयर क्वालिटी इंडेक्स था कितना ज़्यादा बढ़ गया था।
पीने के पानी की समस्या दिन पे दिन बढ़ती जा रही है। बहुत सारे गांव में जो बोरवेल का और नल का पानी है वो पीने के लायक नहीं है। उसका मेन कारण यह है कि हमारी जो नदियों की सेल्फ क्लींजिंग कैपेसिटी थी प्रदूषण के कारण घटती जा रही है। एयर में ऐसे पार्टिकल्स मिल रहे हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए घातक हैं। तो जल और वायु ये दोनों ऐसे आवश्यक वो हैं कि इनके बिना जीवन की हम कल्पना भी नहीं कर सकते। तो इन दोनों को बचाने के लिए हम सबको आगे आना पड़ेगा। और उत्थान समिति जो जन जागरण का अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से कार्य कर रही है, इसकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। और निश्चित जानिए इस तरह के कार्यक्रमों से लोगों में प्रेरणा आती है कुछ अच्छा करने की। तो उत्थान समिति के अध्यक्ष सभी सदस्यों को मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं और मुझे उम्मीद है कि ये कार्यक्रम जिस उद्देश्य से ये किया जा रहा है अपना उद्देश्य प्राप्त करने में सफल होगा। बहुत छोटे-छोटे बच्चे भी यहाँ बैठे हुए हैं अपना कॉस्ट्यूम में, उन सबको भी मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ कि आप लोग ही देश के कर्णधार हैं जो आगे आने वाले समय में इस देश की बागडोर संभालेंगे, इस देश को आगे बढ़ाएंगे, इस देश का विकास करेंगे। आप सबको बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, और आपके ये वचन, आपकी ये बातें निश्चित ही हमारा मार्ग प्रशस्त करेंगी और एक नई दिशा की ओर हमें प्रेरित करेंगी। और आपके ये शब्द बेशकीमती हैं कि हम हमेशा आपके साथ हैं सहयोग के लिए। तो यकीन मानिए उत्साह दो गुना नहीं चार गुना हो जाता है जब इस तरह का संबल मिलता है, इस तरह का सहारा मिलता है, तो फिर हम कुछ भी कर सकते हैं। बस आप लोगों का साथ, सहयोग और सानिध्य लगातार यूं ही बना रहे। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार आपका।